वहिगुरु जी का खालसा वहिगुरु जी की फते शब्द करांगे पाई मनिंदर सिंग जी दी कॉंपोजिशन दे विच पावन शब्द है गुर सतकुर का जो सिख अखाए सोपल के उठहार नाम तेयाए चोथिस फेज तो इस शब्दनों अपा सिखाँगे मेरे वीरा ले एह स्वर है पहला चिट्टा एह हुंदा है पहला दूसरा दीसरा ते चोथा चोथिस फेज तो इस शब्दनों गाईन करना सिखाँगे अब लेदा पुड़ा वी एथे हिस्वर किता जावेगा कहर विताल दे विच इह शब्द है इस शब्द दिया सुरा सारे का पर धासा नीधा पर गारे साधासा फुपाली राग दे विच इह शब्द दी कॉंपोजिशन बन दी है पस एक नी अलग लग दी है क्योंकि यह रीत है इस विच शुर अपना बार दे लगा सकदे है इसलिए अहे राग नहीं है राग दे विच इह कॉंपोजिशन है पुपाली राग दे में विच एह फिस कॉंपोजिशन बन दी है एक बार मैं शब्द गाइन करांगा उस्तो बाद उस दी सरगम ते बाद विच उस सरगम दे उपर शब्द किस तरह लगाना है में नाल दी नाल गाइन करके दसांगा स्लो स्लो बजावांगा आप जी सिख सक देगो गुर्सत गुर्का जो सिख अखाए गुर्सत गुर्का जो सिख अखाए सुभन के उठ आए गुर्सत गुर्का जो सिख अखाए और इस दी सरगम देखो गुर्सत गुर्का जो सिख अखाए गरे करे सासा आए सद्धा दाधा रेसा गारे साथ एक और इस देखो करे करे सा सा सारे सा धा सा धा सा धा धा धारे सा गारे सा गुर सक्त गुर का जो सिख धा तुवा से दा रे जो सिख अखा आए सुभल के उठ सुभल के उठ सारे सासार गापाधा सुपल के उठ सासार गापाधा हार नाम ते आये धाधा पधास पधाधापा हार नाम ते आये धाधा पधास पधापा जिटा दूसरी वरी बोलना है वापसीदा, वो देखो जिटा वरी फिर देखो जो सिख अखाये एसी अस्थाई घुन करांगे अंत्रा, उत्ते वाले साथ हो, उत्ते बिद्धी है, एथर शुरू करना है अंत्रा उद्म करे, भल के परबाती सार्गम देखो सासर सार सासर पल के परबाती दाधा पधासा पधाधापा पल के परबाती इशनान निक्रे अम्रत सरनावे इशनान निक्रे अम्रत सरनावे पाधा पगा सरे रे पगा पाप अम्रत सरना गारे गारे सासा इस अर्गम पाधा पागा सारे रे पागा पागा नेक्स लाइन अम्रत सार नावे गार गार सासा अज़री अगली लाइन है उपदेश गुरू हर हर जप जप याप यहीं सर्गम ते लगना है उपदेश गुरू हर हर जप जाप यहीं सर्गम ते लगना है पाप दोख नह जावे पुरसत पुरकार जो सिख अखाए वाकि सारे अंतरे एही सर्गम ते लगने हैं तो अड़ाई शावद स्वंपूरन हो जावे गाजी वाही गुरू जी का खालसा वाही गुरू जी की फतेव